इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपनी HDFC Mobile Banking से hdfc की स्टेटमेंट किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको मोबाइल बैंकिंग को ओपन करना है और यहाँ पर अपना पासवर्ड लगाना है। इसके बाद लॉगिन वाले कॉलम पर क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। अब जैसे ही आप इसे लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको कुछ इस तरह का एरो यहाँ पर आपको मिलेगा। इस एरो पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑप्शन मिलेगा आपको स्टेटमेंट का। सिंपली स्टेटमेंट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर एक एरो है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपकी कुछ स्टेटमेंट दिखाई जाती हैं जो कि आपने हाल ही के टाइम पर की हैं। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है। जैसे आप नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिक्वेस्ट स्टेटमेंट का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपसे पूछता है कि आप अपनी ईमेल आईडी पर लेना चाहते हैं या फिर डाउनलोड करना चाहते हैं, तो दो ऑप्शन आपके सामने हैं। इनमें से आप कोई दो चॉइस यानी कि एक चॉइस कर सकते हैं। इसके बाद आपसे पूछता है ड्यूरेशन कि आप कितने से कितने टाइम के बीच में अपनी स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं। इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। इनमें से आप कोई एक चॉइस कर सकते हैं। यहाँ पर आप लास्ट मंथ, लास्ट तीन मंथ, सिक्स मंथ या फिर करंट फाइनेंशियल ईयर या फिर आपकी लास्ट फाइनेंशियल ईयर में कितनी स्टेटमेंट थी वो सारी यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे की ओर आएंगे तो एक ऑप्शन मिलता है आपको डेट यानी कि सिलेक्ट रेंज का, कि आप कौन सी डेट से कौन सी डेट तक की स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं। इसके बाद सिलेक्ट डेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको एक कैलेंडर ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप जिस डेट से लेकर जिस डेट तक की स्टेटमेंट चाहते हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन मिलेगा आपको पीडीएफ का। यहाँ पर आप अपनी फ़ाइल को पीडीएफ, एक्सएलएक्स या फिर टेक्स्ट में डाउनलोड करना चाहते हैं वो यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं। इसके बाद आपको कन्फर्म पर क्लिक करना है। जैसे आप कैलेंडर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप ईयर पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप कोई भी ईयर चॉइस कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी ईयर तक की स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं आपके अकाउंट ओपन होने के बाद। तो जैसे कि हम 2022 की स्टेटमेंट डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर डेट सिलेक्ट करेंगे नीचे की ओर, यानी कि कब से कब तक की डेट चाहते हैं तो यहाँ पर आज की डेट भरेंगे, ओके करेंगे और इसके बाद ऑप्शन मिलेगा कन्फर्म का। सिंपली कन्फर्म पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड फाइल सक्सेसफुली होनी शुरू हो चुकी है। अब आप यहाँ पर ऊपर की ओर देखेंगे तो हमारे सामने हमारी पीडीएफ फाइल है जो डाउनलोड हो चुकी है। इसके बाद पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो अडोब रीडर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं आपकी स्टेटमेंट कुछ इस तरह से दिखाई देती है। यहाँ पर आपने जितने देश दिन की स्टेटमेंट डाउनलोड की थी वो सारी आपको यहाँ पर मिल जाती है और यहाँ पर बहुत सारे पेज आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद आप इसे प्रिंट कर सकते हैं और जहाँ पर यूज करना चाहते हैं वहाँ यूज कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.